बिहार कैडर के आईएएस ऑफिसर हैं संजीव हंस, इनको ना ईडी ने गिरफ्तार कर लिया है। और जानते हो इनके और इनके रिलेटिव्स के अगेंस्ट ईडी को कितनी प्रॉपर्टीज मिली हैं? ये तस्वीर में जो आप 95 सीआर का रिसोर्ट देख रहे हो ना, इन्हीं के नाम पे है। दिल्ली में इनकी फैमिली 10 करोड़ के फ्लैट में रह रही थी और वो फ्लैट ऊर्जा विभाग के एक ठेकेदार ने इनकी फैमिली को दिया था। इसके अलावा मर्सिडीज कार, पेट्रोल पंप्स और न जाने क्या-क्या चीजें इनके नाम पर मिली हैं। बिहार में ना आरजेडी के एक पूर्व विधायक हैं गुलाब यादव, उनके साथ इन्होंने नेक्सस बनाया और दोनों ने ना बिहार में खूब करप्शन किया। अक्सर हम डिस्कस करते हैं बिहार डेवलप नहीं होता, बिहार डेवलप नहीं होता, इतना खर्चा सरकार करती है बिहार पे। आप देखिए क्यों नहीं डेवलप होता बिहार, जो ऑफिसर्स हैं वो डेवलप होने ही नहीं देते बिहार को। देखो एक आईएएस ऑफिसर जिसको लगे ना, जिसको सिलेक्ट हुए 6-7 साल हो गए, मैंने उससे पूछा, मेरे साथ का ही था जब मेरे साथ पढ़ा करता था, मैंने पूछा यार हम अच्छी अच्छी बातें एथिक्स में लिख के आते हैं, इवन इंटरव्यू में भी आइडियल आंसर देते हैं कि क्यों सिविल सर्वेंट बनना चाहते हैं, लेकिन आखिर क्या हो जाता है इन कैंडिडेट्स को जब वो सिस्टम में पहुंचते हैं? तो उसने जो मुझे आंसर दिए ना, इतने कन्विंसिंग तो नहीं लगे मुझे। उसने बोला कि यार सिस्टम ही ऐसा है। देखो यार सिस्टम बेशक कैसा भी हो, बट आप क्यों सिस्टम के पार्ट बन जाते हो? आप ही से तो सिस्टम बनता है। अगर सभी ये सोच लेंगे तो फिर तो देखो सिस्टम कभी सुधरेगा ही नहीं। उसने ये बोला पीयर प्रेशर बहुत ज्यादा रहता है, सब लोग करप्ट होते हैं और तुम अगर करप्शन नहीं करते हो तो आप पूरे सिस्टम में अलग थलग पड़ जाते हो। देखो यार कोई किंडरगार्टन स्कूल थोड़ी ना है कि हाँ भाई सब लोग होमवर्क नहीं करके आ रहे हो तो आप भी होमवर्क करके नहीं आओगे। अगर हर कोई ये सोच लेगा कि सिस्टम ही ऐसा है, इसमें ऑनेस्टी का कोई मतलब ही नहीं है, डिसऑनेस्टी पेज, फिर तो देखो हमारे देश का क्या होगा, देश तो फिर राम भरोसे है। तो आप बताइए आपकी क्या राय है इस इशू पे, क्या वास्तव में जिस स्टील फ्रेम की हम बात करते हैं कि सिविल सर्विसेज एक स्टील फ्रेम है, क्या वो वास्तव में जंग लग चुका है उसे? आप बताइए कैसे सिस्टम ठीक होगा। नमस्कार दोस्तों, डेट आज की 21 अक्टूबर 2024 है। स्वागत है आपका editorial discussion में। सर आज देखो चार इश्यूज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इंपॉर्टेंट आर्टिकल डिस्कस करेंगे, India China border agreement. Finally finally देखो साढ़े चार साल बाद एलएसी पर इंडिया और चाइना के बीच में एग्रीमेंट हुआ है पीस इस्टेब्लिश करने के लिए, डिसएंगेजमेंट करने के लिए। सात पॉइंट्स में से पांच पॉइंट पे हो चुका था, दो पॉइंट बाकी थे। सब कुछ डिटेल से डिस्कस करेंगे। काफी इंपॉर्टेंट ये इशू है क्योंकि फाइनली साढ़े चार साल बाद ये ऐसा हुआ है। और दूसरा आर्टिकल आज हम डिस्कस करेंगे Citizenship Act 6A को लेकर सुप्रीम कोर्ट का एक बहुत अहम जजमेंट आया है।
पांच जजों की बेंच थी और चार एक से ये जजमेंट आया है। ये इशू डिस्कस करेंगे। और तीसरे नंबर पे हिंदुस्तान टाइम्स का एक आर्टिकल है सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस और थिंक टैंक से संबंधित, तो वो भी इंपॉर्टेंट इशू है। सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन और थिंक टैंक से संबंधित इशू कवर हुआ नहीं है पिछले काफ़ी समय से। मैं सोच रहा था अगर नहीं आता है तो फिर कुछ स्टैटिक डिस्कस करते, क्योंकि पूरे साल में आपका सब कुछ कवर होना चाहिए ना। लेकिन फाइनली हिंदुस्तान टाइम्स में मुझे मिला तो वो डिस्कस करेंगे। कोर्ट भी डिस्कस करेंगे, लेकिन कोर्ट दो आर्टिकल्स के बीच में डिस्कस कर लेंगे। एक आर्टिकल से दूसरे आर्टिकल के बीच जाते हुए बीच में कोर्ट डिस्कस कर लेते हैं तो वो भी सही रहता है, ट्रांजिशन अच्छा हो जाता है। डिस्कशन हम स्टार्ट करें उससे पहले देखो छोटी सी अवेयरनेस है। जैसे देखो editorial discussion हमारा एक डेली इनिशिएटिव है और इसमें हम फोकस करते हैं मेंस पे, पूरे सिलेबस के मेंस पे। उसी प्रकार से प्रीलिम के लिए हमारा एक अलग इनिशिएटिव है current affair plus. Current affair plus भी एक डेली इनिशिएटिव है, डेली एक घंटे की वीडियो आपको मिलती है। शुरुआत के आधे घंटे में हम प्रीलिम के सारे current affairs डिस्कस करते हैं और लास्ट के आधे घंटे में हम स्टैटिक डिस्कस करते हैं, जैसे अभी कैपिटल मार्केट का टॉपिक चल रहा है। अगर देखो आप रेगुलरिटी मेंटेन करना चाहते हो, एक घंटा अपने शेड्यूल से निकाल सकते हो, तो ये इनिशिएटिव आप जरूर ज्वाइन कीजिए। चलिए अब डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आज के डिस्कशन में सबसे पहले इंपॉर्टेंट न्यूज देखो, पिछले साढ़े चार सालों से ना इंडिया और चाइना के बीच एलएसी पर यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर ना जबरदस्त टेंशन थी। कुछ पॉइंट्स तो ऐसे थे दोनों देशों की फोर्सेस बिल्कुल आमने सामने और खतरा रहता। हमारे आर्मी चीफ ने बोला बॉर्डर पे जो सिचुएशन है काफी सेंसिटिव है लेकिन स्टेबल है। लेकिन देखो अब जाके फाइनली भारत और चाइना ने एक एग्रीमेंट साइन किया है बॉर्डर पे टेंशन को कम करने के लिए। आप जीएस पेपर टू में इंडिया नेबरहुड रिलेशन से इस आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो और सिक्योरिटी में भी बॉर्डर वाला जो टॉपिक है वहां से इस आर्टिकल को रिलेट किया जा सकता है। पूरा मामला कहां से शुरू हुआ? देखो साढ़े चार साल पहले अप्रैल 2020 में उस समय कोरोना की आहट थी, लेकिन इसी बीच खबर आई कि चाइना की जो फोर्सेस है ना, चाइना की ट्रूप्स ने धोखा दिया इंडिया को और कुछ पॉइंट्स पर वो एलएसी क्रॉस करके आगे आ गए। सात पॉइंट्स थे मेनली जहां पर देखो चाइना की फोर्सेस एलएसी क्रॉस करके आगे आ गई। ये सात पॉइंट्स कौन कौन से थे मैं आपको बताता भी हूं। ये देखो ये सात पॉइंट्स थे नॉर्दर्न सेक्टर में डेपसांग प्लेन्स और सेंट्रल सेक्टर में पेट्रोलिंग पॉइंट 14 गलवान में, patrolling point 15 hot spring, patrolling point 17 Gogra और इसके अलावा पेंगोंग सो लेक का नॉर्दर्न बैंक और साउदर्न बैंक। ये सारे पांच पॉइंट्स सेंट्रल सेक्टर में और साउदर्न सेक्टर में डेमचोक और चार्डिंग नल्ला। ये सात पॉइंट्स थे जिस पर चाइना की जो ट्रूप्स थी ना आगे आ गई। पहला पॉइंट, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा और सातवां। इवन देखो गलवान वैली में तो वायलेंस भी हुआ, हमारे बीस जवान शहीद हो गए।
पिछले कई दशकों से इंडिया चाइना बॉर्डर पर पीस थी, रिलेटिव पीस थी, काफ़ी सारे मैकेनिज्म्स, काफ़ी सारी कन्वेंशंस, एग्रीमेंट्स थे दोनों देशों के बीच में बॉर्डर पे पीस मेंटेन करने के लिए, लेकिन सारे के सारे ध्वस्त हो गए जब अप्रैल 2020 में चाइना की ट्रूप्स एलएसी क्रॉस करके कुछ पॉइंट्स पर आगे आ गई। उसके बीच, उसके बाद तो देखो इंडिया ने एक्शन लिया, इंडिया ने कुछ एप्लीकेशंस पे बैन लगाया। चाइना की अप्रोच ये थी कि भाई बॉर्डर पे तो विवाद चलता रहेगा, ट्रेड पे फोकस करते हैं। इंडिया ने बोल दिया नो, पहले बॉर्डर पे फोकस करेंगे फिर सारे काम। तो इंडिया ने अपनी जो डिप्लोमेटिक अप्रोच थी वो चेंज कर दी। चाइना चाहता था कि बॉर्डर पे जो भी चल रहा है चलने दो, बाकी रिलेशंस हमारे ऐसे ही चलते रहने चाहिए, अच्छे से हम ट्रेड करते रहें। लेकिन इंडिया ने स्ट्रॉन्ग स्टैंड ले लिया, इंडिया ने रेड लाइंस ड्रा कर दी कि जब तक बॉर्डर पे सब कुछ नहीं होगा आप वापस नहीं जाओगे, 2020 अप्रैल से पहले का स्टेटस को नहीं आएगा तो फिर हम बाकी एरियाज में भी आपके साथ में कोऑपरेट नहीं करेंगे। ये स्टैंड लेने के बाद में देखो इंडिया और चाइना के नेगोशिएटर्स के बीच में ना बातचीत स्टार्ट हुई, और बातचीत ना अलग-अलग लेवल पे स्टार्ट हुई। जैसे मिलिट्री कमांडर्स अलग से बातचीत कर रहे, डिप्लोमेटिक लेवल पे अलग से बातचीत चल रही, पॉलिटिकल लेवल पे जैसे हमारे विदेश मंत्री, इस लेवल पे अलग से बात चल रही। मतलब हर एक लेवल पे चाइना के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट को रिजोल्व करने के लिए बातचीत स्टार्ट हुई। मिलिट्री कमांडर्स की 17 से ज्यादा मीटिंग्स हुई। Even WMCC, working mechanism on coordination and consultation की काफी सारी मीटिंग्स हुई। अलग-अलग लेवल पे जब नेगोशिएशन चला ना तो 5 पॉइंट्स पे तो डिसएंगेजमेंट हो गया। ये 5 पॉइंट्स थे गलवान में patrolling point 14, patrolling point 15 hot springs, patrolling point 17 A Gogra और Pangong Tso lake northern bank and southern bank. इन 5 पॉइंट्स पे देखो 2 साल पहले डिसएंगेजमेंट अचीव कर लिया गया था नेगोशिएशन के बाद। डिसएंगेजमेंट का मतलब ये होता है, पहले तो देखो दोनों देशों की फोर्सेस कतई आमने सामने बिल्कुल, लेकिन डिसएंगेजमेंट का मतलब होता है कि पीछे हट गई, ट्रूप्स की रिपोजिशनिंग हो गई। एक चीज ये याद रखना, डिसएंगेजमेंट जो है वो डी एस्केलेशन से अलग होता है। डिसएंगेजमेंट का मतलब ये होता है कि पहले जो फोर्सेस आमने सामने थी ना, थोड़ी पीछे हट गई, थोड़ा थोड़ा पीछे चली गई। और डी एस्केलेशन का मतलब ये होता है कि फोर्सेस ना वापस अपने बेस पे आ गई, अपने बेस पे लौट आई फोर्सेस, ये होता है डी एस्केलेशन। तो डी एस्केलेशन जो है ना वो डी डिसएंगेजमेंट का अगला स्टेप होता है। अभी सिर्फ डिसएंगेजमेंट हुआ है, फोर्सेस बेस पे नहीं आई हैं अभी, डी एस्केलेशन अभी नहीं हुआ है। तो ये 5 पॉइंट्स पे 2 साल पहले सहमति बन गई थी नेगोशिएशन के बाद में, लेकिन ये 2 पॉइंट ऐसे थे, डेपसांग प्लेन्स और डेमचोक चार्डिंग नल्ला। इन 2 पॉइंट्स पे देखो चाइना नेगोशिएट करने के लिए तैयार ही नहीं था कि नहीं नहीं ये पॉइंट हम नहीं डिस्कस करेंगे। बिल्कुल चाइना ने ना कड़ा रुख अपना लिया था कि हम इन पे बात नहीं करेंगे, इन इश्यूज पे।
जबकि देखो दो दोनों पॉइंट्स जो है ना, डेप्सांग प्लेन्स और डेमचोक, दोनों स्ट्रेटेजिकली काफी इंपॉर्टेंट हैं। जैसे ये ऊपर देखो डेप्सांग प्लेन, ये जो पॉइंट है ना, यहाँ के नज़दीक चाइना का एक हाईवे जाता है और माउंटेन्स के बीच में है ये डेप्सांग प्लेन वाला पॉइंट, आसपास माउंटेन्स हैं और ये प्लेन एरिया है, प्लेन एरिया है। तो कल को देखो अटैक करना हो किसी भी देश को, चाइना को इंडिया के अगेंस्ट या फिर इंडिया को चाइना के अगेंस्ट, तो ये प्लेन एरिया मिलिट्री ऑफेंसिव के लिए ना काफी ज्यादा स्ट्रेटेजिक है। इसलिए इस पॉइंट पे चाइना बातचीत करने के लिए तैयार था ही नहीं। बट अब आप इसे देखो, इंडिया की डिप्लोमेटिक जीत बोलिए कि चाइना अब इन दो पॉइंट्स पे भी डिसएंगेजमेंट को राजी हो गया है। अब मैं आपको यह बताता हूं कि एग्रीमेंट फाइनली हुआ क्या है। <clears throat> देखो दो साल पहले इन पांच पॉइंट्स को लेके जो सहमति बनी थी ना, ये जो पांच पॉइंट्स हैं, दो साल पहले यहां पे तो डिसएंगेजमेंट को लेके सहमति बन गई थी। तो इन पर तो यह डिसाइड हुआ था कि हम बफर जोन बनाएंगे, जहां पे विवाद है ना बॉर्डर पे, जैसे पेट्रोलिंग पॉइंट 14 पे विवाद है, तो उसको ना बफर जोन बनाएंगे, ना चाइना की ट्रूप्स वहां पे जाएंगी ना इंडिया की ट्रूप्स वहां पे जाएंगी। तो ये होंगे सारे के सारे पांच पॉइंट बफर जोन, समझ गए? किसी देश की फोर्स नहीं जाएगी, भाई तुम भी मत जाओ हम भी ना जाएं, लड़ाई होगी नहीं, ठीक है। लेकिन अभी जो दो पॉइंट्स को लेके फाइनली सहमति बनी है ना, अब इन पे क्या होगा, इन पे प्रॉपर प्रोटोकॉल डिसाइड किया गया है कि 2020 से पहले इंडिया की फोर्सेस जहां पे जाती थी ना, जिस जिस पॉइंट पे पेट्रोलिंग करने जाती थी उस पॉइंट पे जाएंगी, और चाइना की फोर्सेस भी 2020 अप्रैल से पहले जिन जिन पॉइंट्स पे पेट्रोलिंग करने के लिए जाती थी ना, उन उन पॉइंट्स पे जाएंगी। यानी दोनों देशों के जो पेट्रोलिंग राइट्स है ना, वो रिस्टोर हो गए हैं। अप्रैल 2020 से पहले की सिचुएशन लागू हो गई है इन दो पॉइंट्स पे। लेकिन कुछ प्रोटोकॉल में चीजें डिसाइड हुई हैं, जैसे एक महीने में ना सिर्फ दो बार पेट्रोलिंग की जा सकती है दोनों देशों के की फोर्सेस के द्वारा इन पॉइंट्स पे, और पेट्रोलिंग पे जाने से पहले दूसरे देश को इंफॉर्मेशन शेयर करनी होगी। जैसे इंडिया वाले इस पॉइंट पे पेट्रोलिंग करने के लिए जाएंगे तो चाइना की फोर्सेस को बताना होगा कि भाई हम जा रहे हैं इस डेट को, चाइना को भी पेट्रोलिंग की डेट इंडिया को बतानी होगी। तो ना डेट्स इस प्रकार से डिसाइड होंगी कि दोनों देशों की फोर्सेस का आमना सामना होगा ही नहीं। फॉर एग्जाम्पल इंडिया अगर 22 तारीख को पेट्रोलिंग के लिए जा रहा है तो चाइना बोलेगा हम 24 को जाएंगे, दो दिन हम मतलब जाएंगे ही नहीं। तो डेट इस प्रकार से डिसाइड होंगी कि कोई टच नहीं होगा, कोई कॉन्टैक्ट में नहीं आएंगी दोनों देशों की फोर्सेस।
और एक चीज़ ये डिसाइड हुई कि हर महीने कमांडर लेवल की मीटिंग होगी, स्ट्रक्चर ढंग से कम्युनिकेशन होगा और पेट्रोलिंग के लिए जो पेट्रोल पार्टी जाएगी ना उसमें मैक्सिमम चौदह सोल्जर्स होंगे, चौदह से ज़्यादा सोल्जर्स नहीं होंगे। तो प्रॉपर ढंग से सारा प्रोटोकॉल डिसाइड कर लिया गया है इन दोनों पॉइंट पे कैसे कैसे अब पेट्रोलिंग होगी। और पेट्रोलिंग राइट्स अप्रैल 2020 से पहले जो हैं वो रिस्टोर हो गए हैं, यानी अप्रैल 2020 से पहले का जो स्टेटस को है वो वापस आ गया है। इन पांच पॉइंट्स पे जो बफर जोन बना था वो वैसे का वैसा बना रहेगा, यहां पे सिचुएशन जो दो, दो साल पहले जो डिसाइड हुई थी वही रहेगी। आर्टिकल में देखो ये बोला जाता है कि इंडिया की ना ये बड़ी डिप्लोमेटिक जीत है, क्योंकि एक साल पहले तक चाइना इन दोनों पॉइंट्स को, डेप्सांग को और डेमचोक को डिस्कस करने के लिए ही तैयार नहीं था। लेकिन अब ब्रिक्स के समिट पे प्रधानमंत्री मोदी गए हैं काजन में, तो उससे पहले ये बड़ा एग्रीमेंट सामने आया है इंडिया और चाइना के बीच में साढ़े चार सालों बाद फाइनली। देखो एक चीज आपने नोटिस की, जब भी कोई समिट होता है ना, चाहे वो एससीओ का हो या फिर ब्रिक्स का हो, उससे पहले एक मेजर ब्रेक थ्रू निकल के आता है। जैसे डोकलाम को लेकर विवाद हुआ था इंडिया चाइना के बीच 2017 में, फिर उसके बाद देखो ब्रिक्स का समिट था जियामन में, तो वहां पे फाइनली ये जो विवाद था डोकलाम को लेके वो रिजोल्व हो गया। फिर गोगरा हॉट स्प्रिंग्स को लेके जो विवाद था वो रिजोल्व हुआ एससीओ समिट से पहले। अब फाइनली काजन में ब्रिक्स समिट होने जा रहा है और उससे पहले ये जो विवाद है वो सोल्व हो गया है। ऐसा लगता है जैसे देखो जो नेगोशिएटर है ना वो नेगोशिएट करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं बैक चैनल पे, पता नहीं लगता, मीडिया के सामने खबरें आती नहीं है। लेकिन जैसे ही फाइनली कोई समिट वगैरह आता है तो वह अनाउंस कर देते हैं कि देखो हमने सहमति बना ली है, अब एग्रीमेंट हो गया है बॉर्डर पे एलएसी पर पीस इस्टेब्लिश करने को लेकर। और चाइना ने एक साल बाद फिर इन पॉइंट्स पे क्यों एग्रीमेंट किया, ऐसा लगता है कि देखो चाइना भी अपने प्रायोरिटीज को रिकैलिब्रेट कर रहा है। जैसे चाइना की ज़्यादा प्रायोरिटी ताइवान है, अभी फिलहाल इंडिया बॉर्डर पे चाइना ज़्यादा फोकस नहीं करना चाहता, क्योंकि ताइवान का जो बॉर्डर है ना वहां पे काफ़ी एग्रेसिवनेस, काफ़ी फ्रिक्शन पॉइंट्स देखे जा रहे हैं, तो इस वजह से शायद चाइना का फोकस वहां पे ज़्यादा है। और ये भी कुछ एक्सपर्ट्स कयास लगा रहे हैं कि रशिया ने इंडिया और चाइना के बीच में बॉर्डर पे एग्रीमेंट करवाने में भूमिका निभाई है। अभी देखो कुछ सामने नहीं आया है, कुछ चीज़ें सामने आएंगी तब तो हम डिस्कस करें, तो आंसर में लिखने वाले पॉइंट्स नहीं है। खैर कुल मिला के राइटर ये बोलते हैं लास्ट में, देखो अभी सिर्फ डिसएंगेजमेंट हुआ है, डी एस्केलेशन की तरफ बढ़ना चाहिए इंडिया चाइना को, और ट्रस्ट डेफिसिट अभी काफी ज्यादा है दोनों देशों के बीच, ट्रस्ट डेफिसिट की भरपाई करनी चाहिए। और तीसरे नंबर पे देखो बॉर्डर पे ना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाएगा दोनों देशों के द्वारा, और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के दौरान फ्रिक्शन ना आए इसके लिए रेगुलर कम्युनिकेशन, रेगुलर मीटिंग मिलिट्री कमांडर्स के बीच में होती रहनी चाहिए। और अलग अलग लेवल पे जो बातचीत है, डिप्लोमेटिक लेवल पे, पॉलिटिकल लेवल पे, हर एक लेवल पे बातचीत भी होनी चाहिए ताकि दोनों देशों के बीच में ट्रस्ट थोड़ा तो कायम हो। हमारे विदेश मंत्री ने ये बोला कि दो बड़े देश हैं, दोनों देशों के बीच में, बड़े देशों के बीच में फ्रिक्शन हो जाता है, लेकिन मेच्योरिटी के साथ में उस फ्रिक्शन को हैंडल किया जा सकता है। बट इंडिया देखो चाइना पे भरोसा नहीं कर सकता बिल्कुल भी, तो इसलिए इंडिया को हमेशा सतर्क रहना होगा। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया इंडिया चाइना रिलेशंस से संबंधित। आगे बढ़े उससे पहले ना प्लेटो का एक कोट देख लीजिए। प्लेटो ने यह बोला था, हम देखो उस बच्चे को तो माफ कर सकते हैं आसानी से जो अंधेरे में जाने से डरता है, बट असली लाइफ में रियल ट्रेजेडी वो है जब देखो एक इंसान, चाहे वो मैन हो या फिर वुमन हो, वो लाइट से डरता हो। यहां पे देखो अंधेरे का क्या मतलब है, अंधेरे का मतलब है यहां पे इग्नोरेंस। बच्चा देखो अंधेरे में जाने से इसलिए डरता है, उसे पता नहीं है अंधेरे में क्या मिल सकता है, तो इसलिए अजीब सा डर होता है। लेकिन देखो एक इंसान नॉलेज से क्यों डरता है, एक इंसान विजडम हासिल करने से क्यों डरता है, इसके पीछे देखो बहुत सारे रीजंस हैं। जैसे महेश है, महेश व्हाट्सएप के ज्ञान से खुश है, उसको अगर बोलो ना कि ये सच नहीं है भाई व्हाट्सएप पे तुमने देखा है, तो वो मानेगा नहीं। क्यों? क्योंकि वो अपने कंफर्ट जोन में है। आमतौर पे बहुत से इंसान ऐसे होते हैं जो पीयर प्रेशर के चलते अंधविश्वास को मान लेते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि यही सच है। अगर उन्हें सच्चाई दिखाओ तो वो आपको बुरा भला कहेंगे और बोलेंगे कि तुम्हें कुछ नहीं पता। तो आमतौर पे देखो ऐसा होता है कि एक इंसान जो है वो रोशनी से डरता है, यानी नॉलेज से डरता है, क्योंकि वो चेंज को आसानी से स्वीकार नहीं करता। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो, सुप्रीम कोर्ट का नाम सिटीजनशिप एक्ट के सेक्शन सिक्स ए पे ना एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्डिक्ट आया है। आप ना सिलेबस में जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो आज the hindu में जो ये आर्टिकल आया है ना सिटीजनशिप एक्ट से संबंधित, ये तो बहुत छोटा सा आर्टिकल है। इस आर्टिकल से जो इशू है ये सिटीजनशिप एक्ट सेक्शन सिक्स ए वाला, वो अच्छे से कवर नहीं होता है। ये इशू ना हमने करंट अफेयर प्लस इनिशिएटिव में दो तीन दिन पहले काफी ज्यादा डिटेल से डिस्कस किया था, जिसमें सारे आर्ग्यूमेंट्स सारे पॉइंट्स कवर हो जाते हैं। तो करंट अफेयर प्लस इनिशिएटिव का वही आर्टिकल मैं आपको यहां पे रिवाइज करवाता हूं। कहानी समझिए। देखो हुआ क्या, बांग्लादेश लिबरेशन वार जब चल रहा था ना 1971 में, तो बहुत सारे बांग्लादेश के लोग भाग के इंडिया में आ गए। इनमें से ज्यादातर देखो बंगाली थे, मतलब चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम हो, बहुत सारे बांग्लादेशी 1971 के लिबरेशन वार के दौरान ना भाग कर इंडिया में आ गए और सबसे ज्यादा बंगाली आए असम में।
अब देखो, असम के लोगों का ये कहना था, हमारी जो कल्चर है, हमारी जो भाषा है, सब कुछ डाइल्यूट हो रहा है, क्योंकि डेमोग्राफी असम की चेंज हो रही है। पहले असमीज बोलने वाले लोग ज़्यादा रहते थे, असमीज कल्चर के लोग ज़्यादा रहते थे, लेकिन बांग्लादेशी लिबरेशन वार के कारण बहुत सारे बांग्लादेश के लोग यहाँ पे आके बस गए हैं, हमारा कल्चर खतरे में है। तो इस मुद्दे को लेके ना एक स्टूडेंट यूनियन थी उस समय, ऑल असम स्टूडेंट यूनियन यानी आसू। इन्होंने ना 1979 में एक आंदोलन स्टार्ट कर दिया कि भाई इतने सारे लोग हमारे असम में आके बस रहे हैं, ये हम नहीं होने देंगे। छह साल तक इनका ये आंदोलन जा था, वो चलता रहा। आखिरकार ना 1985 में एक एग्रीमेंट साइन हुआ। ये तीन पक्षीय एग्रीमेंट था, ट्राइपार्टाइट असम अकॉर्ड। इस एग्रीमेंट को ना तीन पार्टीज ने साइन किया, एक सेंट्रल गवर्नमेंट, एक असम सरकार और तीसरा ये स्टूडेंट यूनियन जो प्रोटेस्ट कर रही थी इलीगल इमिग्रेशन के against, all Assam student union. Agreement में ना तीन बातें डिसाइड हुई। सबसे पहली चीज देखो, 1 जनवरी 1966 से पहले अगर कोई असम में आके बस चुका है ना, चाहे वो बांग्लादेश से आया हो, तो वो भारत का नागरिक माना जाएगा। फिर इसके बाद दूसरी कट ऑफ डेट है 24 मार्च 1971। अब देखो, अगर कोई पर्सन बाहर से असम में आके बस गया, दूसरे देश से असम में आके बस गया, जैसे बांग्लादेश से, अगर वो 1 जनवरी 1966 से लेकर 24 मार्च 1971 के बीच में आया है, इन 5 सालों में आया है, तो फिर देखो उसको सिटीजनशिप तो मिल जाएगी, लेकिन 10 सालों तक उसको वोट देने का अधिकार नहीं मिलेगा। फिर सबसे लास्ट में 24 मार्च 1971 के बाद अगर कोई असम में आके बस गया है ना बाहर से, तो फिर वो इलीगल इमिग्रेंट होगा, उसे सिटीजनशिप नहीं मिलेगी। तो ये चीज डिसाइड हुई थी, समझ गए। तीन डेट्स, दो डेट्स इंपॉर्टेंट है। 1 जनवरी 1966 से पहले वो भारत का नागरिक, अगर इससे पहले कोई आ गया तो, अगर 1 जनवरी 1966 से लेकर 24 मार्च 1971 के बीच में आ गया तो वो उसे सिटीजनशिप तो मिलेगी, लेकिन उसे 10 सालों तक वोट देने का अधिकार नहीं मिलेगा। फिर 24 मार्च 1971 के बाद जो आया है उसे कुछ नहीं मिलेगा, वो देखो इलीगल इमिग्रेंट होगा। ये तीन पॉइंट डिसाइड हुए थे असम अकॉर्ड में। बाद में इन इस असम अकॉर्ड के पॉइंट्स को इंप्लीमेंट करने के लिए ना सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 1955 में अमेंडमेंट कर दिया गया था और एक सेक्शन ऐड कर दिया था, सेक्शन 6A। इसी सेक्शन को लेके, इसी सेक्शन 6A को लेके मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा था।
वैसे आपने एक चीज देखी, जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है ना, जो 2019 में आया, उस सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के अकॉर्डिंग हमारे जो पड़ोसी देश है ना, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, यहाँ के जो रिलीजियस माइनॉरिटीज हैं वो भाग के जान बचा के भारत में आते हैं। जैसे हिंदू हैं, क्रिश्चियन हैं, सिख हैं, पारसी हैं, बुद्धिस्ट हैं, जैन हैं। ये देश, ये जो रिलीजियस माइनॉरिटीज है ना, हमारे पड़ोसी देशों से भागकर भारत में आ जाते हैं। और अगर ये आ गए हैं 31 दिसंबर 2014 से पहले, तो इनको इंडिया की सिटीजनशिप मिलेगी। तो कुछ एक्सपर्ट्स बोलते हैं ये दो अलग-अलग कट ऑफ डेट क्यों? मतलब असम के संदर्भ में कट ऑफ डेट को रखा आपने 24 मार्च 1971, लेकिन यहां पे आपने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में कट ऑफ डेट रख दी आपने 31 दिसंबर 2014। भाई इससे पहले जो रिलीजियस माइनॉरिटीज भाग के इंडिया में आ गए हैं उनको सिटीजनशिप मिलेगी। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में एक्सेप्शंस हैं, मतलब सिर्फ रिलीजियस माइनॉरिटीज की बात की गई है, मेजोरिटी की बात नहीं की गई है। यानी हमारे पड़ोसी देशों में मुस्लिम मेजोरिटी में है तो उनको सिटीजनशिप नहीं दी जाएगी, बेशक वो भागकर इंडिया में आए 31 दिसंबर 2014 से पहले। लेकिन असम एकॉर्ड जो साइन हुआ था इसमें किसी को एक्सेप्शन ना, नहीं दिया गया, ना ही पड़ोसी देश यानी बांग्लादेश के रिलीजियस माइनॉरिटी को, ना ही रिलीजियस मेजोरिटी को। अब देखो उसी मुद्दे पे आते हैं बीच में, चलो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के साथ डिफरेंस तो मैंने आपको बता दिया। मुद्दा ये चल रहा था कि सेक्शन सिक्स ए के अगेंस्ट किसी पिटिशनर ने सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल कर दिया था। पिटिशनर ने यह बोला कि देखो हमारे संविधान का आर्टिकल 6 और आर्टिकल 7 जो है ये डील करता है उन माइग्रेंट्स के साथ जो ईस्ट पाकिस्तान या फिर बांग्लादेश से भारत में आ गए। तो अगर देखो सेक्शन सिक्स ए ऐड करना था तो देखो इसके लिए तो संविधान के आर्टिकल 6 और आर्टिकल 7 को अमेंड करना पड़ेगा ना। बिना अमेंड करे आप सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में सेक्शन सिक्स ए कैसे ऐड कर सकते हो? तो इस आर्गुमेंट को रिजेक्ट करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने जानते क्या बोला? सुप्रीम कोर्ट ने बोला संविधान का आर्टिकल 6 और आर्टिकल 7 जो है ये देखो 26 जनवरी 1950 जब संविधान को एडोप्ट किया गया था ना, तो उस समय सिटीजनशिप को डिटरमाइन करने के लिए यूज किया गया था, जबकि सिटीजनशिप एक्ट का सेक्शन सिक्स ए जो है ये देखो एक्स्ट्रा चीजें कवर करता है जो संविधान के आर्टिकल 6 और आर्टिकल 7 नहीं कवर करता है। जैसे section six A cut off date बताता है 24 मार्च 1971, यानी बाद में जो बांग्लादेशी भारत में आ गए भाग के, तो उनसे डील करता है, यह अलग चीज है। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी बोला कि संविधान के सातवें शेड्यूल में ना यूनियन लिस्ट में पावर है एंट्री नंबर 17 के तहत कि पार्लियामेंट जो है सिटीजनशिप से संबंधित कानून जो है बना सकती है। और इवन संविधान का आर्टिकल 11 जो है वो भी बोलता है पार्लियामेंट कोई भी कानून बना सकती है सिटीजनशिप से संबंधित, कब किसी की सिटीजनशिप को टर्मिनेट करना है, कोई पर्सन कैसे सिटीजनशिप एक्वायर कर सकता है, मतलब सिटीजनशिप से संबंधित सभी मामलों पर कानून पार्लियामेंट बना सकती है, यह आर्टिकल 11 में साफ साफ बोला गया है। लेकिन देखो पिटिशनर ने एक और आर्ग्यूमेंट दिया। पिटिशनर ने बोला कि देखो संविधान का आर्टिकल 29(1 भी है, आर्टिकल 29(1 में बोला गया है हर एक नागरिक को ना ये फंडामेंटल राइट है कि वो अपनी जो अलग से लैंग्वेज है ना, डिस्टिंक्ट लैंग्वेज है, स्क्रिप्ट है, कल्चर है, उसे कंजर्व कर सकता है, उसे बचा के रख सकता है। बट असम के लोगों का ये जो फंडामेंटल राइट है ना वायलेट हो रहा है, क्योंकि असम की डेमोग्राफी चेंज हो गई, असम का कल्चर खतरे में, असम की भाषा खतरे में। तो इसके जवाब में सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला कि भाई ऐसा थोड़ी ना होता है, मतलब डेमोग्राफी चेंज हो गई तो आपकी भाषा थोड़ी ना खतरे में है। हमारे देश में डाइवर्सिटी है और डाइवर्सिटी से ही किसी की लैंग्वेज जो है बल्कि और ज्यादा चमक के आती है। डाइवर्सिटी से किसी को कोई खतरा नहीं होता। आप बोल रहे हो असम के लोगों का कल्चर खतरे में है, नहीं भाई ऐसा कुछ नहीं है। अगर बंगाली वहां पे रहने लग गए आपके एरिया में तो आपके कल्चर को कोई नुकसान नहीं है, डाइवर्सिटी आई है, डाइवर्सिटी से बल्कि आपका कल्चर और ज्यादा स्ट्रांग होगा। यह आर्ग्यूमेंट सुप्रीम कोर्ट ने दिया। फिर देखो पिटिशनर ने एक आर्ग्यूमेंट यह भी दिया। पिटिशनर ने बोला 2005 के Sarbananda Sonowal versus Union of India case में ना सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला था इलीगल इमिग्रेशन जो है वो एक्सटर्नल एग्रेशन के समान है। बट सुप्रीम कोर्ट ने पिटिशनर के इस आर्ग्यूमेंट के अगेंस्ट बोला, देखो अभी जो 1971 का सिनेरियो हम डिस्कस कर रहे हैं ना, और जो सेक्शन 6A है वो एग्जाम्पल है controlled and regulated form of immigration का, ना कि एक्सटर्नल एग्रेशन का। फिर एक पॉइंट ये भी आया, पिटिशनर ने बोला कि सर आप एक बात बताओ, बांग्लादेशी माइग्रेंट्स तो देश के अलग अलग राज्यों में गए थे, असम उनमें से एक था, तो ये जो प्रोविजन है कट ऑफ डेट वाला कि 24 मार्च 1971, ये सिर्फ असम के लिए क्यों इंप्लीमेंटेड है, बाकी राज्यों के लिए क्यों नहीं? ये तो इक्वालिटी का भी उल्लंघन है ना, मतलब असम को बाकी राज्यों के इक्वल नहीं माना जा रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट ने माना कि देखो ये चीज तो है, मतलब बाकी राज्यों के लिए इंप्लीमेंट नहीं हो रहा है क्योंकि माइग्रेंट्स, इलीगल इमिग्रेंट्स सबसे ज्यादा असम में ही आके बसे थे, इस वजह से ये स्पेशल असम के लिए था और असम में ही मूवमेंट चली थी। तो ये पूरा आर्टिकल एक बार हमने वहां से करंट अफेयर प्लस इनिशिएटिव से रिवाइज कर लिया।
तो आज के the hindu में तो बस कंक्लूजन ले लेते हैं यहाँ से। कंक्लूजन में ये बोला जाता है, देखो अभी ना national register of citizens for Assam को फाइनलाइज करने की एक्सरसाइज बीच में ही है, अधर में ही है। 19 लाख लोगों को ना नॉन सिटीजन के तौर पे आइडेंटिफाई किया गया है, लेकिन उसके बाद कोई फर्दर डेवलपमेंट नहीं हुई है, प्रोसेस अभी अधर में है। अगर ये सेक्शन से सिक्स ए के अगेंस्ट वर्डिक्ट आ जाता ना तो फ्रेश कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो जाती असम में, फ्रेश क्राइसिस पैदा हो जाते। तो सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आया है काफ़ी इंक्लूसिव, इंक्लूसिविटी वाला जजमेंट है। और सुप्रीम कोर्ट ने जो एक बात बोली कि डाइवर्सिटी से कोई आइडेंटिटी डाइल्यूट नहीं होती है, और ये भी जो बात है काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिटी को इस्टाब्लिश करने वाली है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल देखो, हिंदुस्तान टाइम्स का है, Think Tanks की अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने से संबंधित। अपना सिलेबस में जीएस पेपर टू गवर्नेंस में ना सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस जो टॉपिक है ना, वहां से हिंदुस्तान टाइम्स के इस थिंक टैंक से संबंधित आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। बिल्कुल बेसिक से शुरुआत करते हैं। आपने देखो इन Think Tanks के बारे में जरूर सुना होगा, ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन, आईडीएसए। ये जो Think Tanks हैं ये क्या करते हैं? ये Think Tanks देखो रिसर्च कंडक्ट करते हैं और फिर सरकार को ना राय देते हैं, सजेशन देते हैं। जैसे देखो ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन की वेबसाइट पे आप जाओगे ना तो ना आपको ना अलग-अलग रिसर्च रिपोर्ट्स मिलेंगी आईआर से संबंधित, और उसके बेस पे ना फिर ये सरकार को सजेशंस देते हैं कि हमारी फॉरेन पॉलिसी ऐसी होनी चाहिए, हमें ऐसा करना चाहिए, हमें यूएसए के साथ ज़्यादा दोस्ती बढ़ानी चाहिए, इस प्रकार की राय देते हैं। ये तो चलो आईआर से संबंधित ऑर्गेनाइजेशन है ओआरएफ, ऐसी और बहुत अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशंस हैं, कोई इकोनॉमी से संबंधित है जैसे एनसीएईआर है, एनसीएईआर, इसका पूरा नाम है national council of applied economic research. Economy से संबंधित इश्यूज पे राय देता है, सजेशन देता है सरकार को और पॉलिसीज एडवोकेट करता है ये थिंक टैंक। Think Tanks का जो रोल है वो देखो एकेडमिक नॉलेज और प्रैक्टिकल एप्लीकेशन के बीच में जो गैप रहता है ना उसको फिल करने से संबंधित है। यूनिवर्सिटीज में देखो एकेडमिक नॉलेज आपको बहुत मिलेगी, लेकिन कई बार यूनिवर्सिटीज में जो एकेडमिक नॉलेज होती है ना उसके, उसका प्रैक्टिकल सॉल्यूशन नहीं होता कि सरकार को क्या करना चाहिए, तो वो काम Think Tanks पूरा करते हैं। किताबी नॉलेज से ऊपर उठ के प्रैक्टिकली सरकार को क्या पॉलिसी अपनानी चाहिए वो सजेशन ये Think Tanks सरकार को देते हैं। तो अगर यूपीएससी पूछे फंक्शंस क्या होते हैं थिंक टैंक के, तो ये सारे फंक्शंस आप बता सकते हो। पब्लिक पॉलिसी को शेप करते हैं क्योंकि इनकी बातें सुन के फिर सरकार पब्लिक पॉलिसीज बनाती है।
डिसीजन मेकर्स को इन्फॉर्म करते हैं, जो हमारे पार्लियामेंट में एमपी हैं या फिर सरकार में बैठे मंत्री हैं, उनको इन्फॉर्म किया जाता है इनके द्वारा कि भाई ये कर लो, ये अच्छी चीज़ है। फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे हमें फोकस करना चाहिए, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को प्रमोट करने के लिए इंसेंटिवाइज करना चाहिए जनता को। तो ये सारी चीज़ें इन्फॉर्म की जाती हैं Think Tanks के द्वारा सरकार को। इसके अलावा complex social economic and political challenges से संबंधित इंसाइट सरकार को प्रोवाइड करते हैं। मतलब मुश्किल से मुश्किल इश्यूज को समझने में ना सरकार की मदद करते हैं, जैसे यूबीआई है या फिर हमारी इकोनॉमी स्लो डाउन कर रही है, क्यों कर रही है, अब सरकार में बैठे जो लोग हैं उनको नहीं समझ में आ रहा है। तो एक थिंक टैंक है जैसे, जिसकी हम अभी हमने बात की, National Council of Applied Economic Research, ये सरकार को बताएगी कि इकोनॉमी क्यों स्लो डाउन कर रही है, इस कारण से स्लो डाउन कर रही है, आप एक्शन लो। लास्ट में इवन पब्लिक डिस्कोर्स स्टार्ट करते हैं ये Think Tanks, मतलब जनता क्या इशू डिस्कस करे, किन इश्यूज पे डिबेट होनी चाहिए मीडिया चैनल्स में, उसका स्टार्टिंग भी कई बार थिंक टैंक से होती है। जैसे थिंक टैंक ने कोई इंपॉर्टेंट रिपोर्ट पब्लिश कर दी, फॉर एग्जांपल अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में कि हमारे देश में अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो 45 सालों के लो पे है, मतलब हाई पे है अनएम्प्लॉयमेंट। तो फिर डिबेट स्टार्ट हो जाएंगी टीवी चैनल्स पे कि हाँ यार अनएम्प्लॉयमेंट 45 सालों के हाई पे है, कुछ ना कुछ करना चाहिए। तो पब्लिक डिस्कोर्स में एंगेज होते हैं ये Think Tanks, पब्लिक डिबेट्स की स्टार्ट कर देते हैं। इंपॉर्टेंस क्या है Think Tanks की? फंक्शंस ही इतने इंपॉर्टेंट हैं तो, तो देखो फिर इंपॉर्टेंस तो होगी ही। सरकारी एजेंसीज के साथ काम करते हैं, एनजीओ के साथ मिलकर काम करते हैं, इवन प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलकर काम करते हैं। देश में कौन से रूल्स आएंगे, कौन से लॉज बनेंगे, क्या रेगुलेशन होगा, उनकी डेवलपमेंट को भी इन्फ्लुएंस करते हैं ये Think Tanks. मतलब डेमोक्रेसी में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज Think Tanks की होती हैं? देखो जहां पे इतनी ज़्यादा पावर होती है ना किसी की ऑर्गेनाइजेशन की या पर्सन की, उसके साथ फिर रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी आती हैं। स्पाइडरमैन मूवी का एग्जाम्पल है ना, पावर के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है। यूपीएससी ने 2014 में इस पे ऐसे भी पूछा था, with power, with great power comes great responsibility. तो Think Tanks की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? ये जो रिसर्च करते हैं ना, एविडेंस बेस्ड और अनबायस्ड होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि देखो इनकी रिसर्च रद्दी हो या फिर पूरी तरह से रिसर्च बायस्ड हो, इन्होंने पहले ही सोच लिया है कि हमें बस सरकार की बेइज्जती करनी है, सरकार के अगेंस्ट माहौल बनाना है, ये नहीं होना चाहिए इनका काम। Next, maintain transparency about funding source. जहां से भी इनको फंडिंग मिल रही है ना, उस बारे में ये ट्रांसपेरेंट होने चाहिए। कई बार देखो कुछ Think Tanks ऐसे होते हैं जिनको फॉरेन से फंडिंग मिलती है, लेकिन वो बताते नहीं है कि हमारे फंडर कौन है। तो कल को तो देखो रिस्क है ना, ये ऐसे लोगों से फंडिंग ले सकते हैं जो देश को तोड़ना चाहते हैं। बाद में उन्हीं के दबाव में आके ये Think Tanks रिसर्च करेंगे तो देश को, देश के लिए फायदेमंद तो होगी नहीं जाहिर तौर पे वो रिसर्च। तो इन्हें ट्रांसपेरेंसी बरतनी चाहिए और जहां से भी फंडिंग मिली है बताना चाहिए कि भाई हमें इनसे फंडिंग मिली है और हम ये रिसर्च कर रहे हैं। Next, disclose potential conflict of interest. For example, अब देखो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी सरकार लेके आई, ड्राफ्ट है अभी सिर्फ, तो एक थिंक टैंक है, वो किसी कॉलेज वाले से, प्राइवेट कॉलेजेस की चैन है, उसके मालिक से पैसा ले लेता है थिंक टैंक, और ड्राफ्ट नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जिसमें प्राइवेटाइजेशन के अगेंस्ट प्रोविजन था, उस ड्राफ्ट नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अगेंस्ट वो थिंक टैंक माहौल बनाना स्टार्ट कर देता है। क्यों? क्योंकि उसने पैसे उठा लिए हैं, फंडिंग ले ली है प्राइवेट कॉलेजेस की चैन के मालिक से। तो अगर कोई पोटेंशियल कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है ना, तो थिंक टैंक को वो भी डिस्क्लोज करना चाहिए कि हम जो चीज़ वकालत कर रहे हैं, क्या हम, हमें जिनसे फंडिंग मिली है उसका इसमें कोई रोल है या नहीं है। नेक्स्ट, पब्लिक ट्रस्ट के स्टैंडर्ड्स को अपहोल्ड करना चाहिए Think Tanks को। और देखो पॉलिसी मेकिंग प्रोसेस में ना अकाउंटेबिलिटी फिक्स करनी चाहिए। जैसे मतलब सरकार कानून बनाती है तो जो भी इनका एनालिसिस है वो जनता के सामने रखना चाहिए ताकि सरकार भी सोच समझ के कानून बनाए। ये ऐसे ऐसे पॉइंट्स सरकार को दें कि सरकार को समझ में आ जाए कि भाई हमने जो कानून का ड्राफ्ट रखा है वो तो सुपरफिशियल है, इसके कितने डायमेंशन हो सकते हैं। ऐसी अकाउंटेबिलिटी ये फिक्स करें सरकार की। और सबसे लास्ट में देश का जो लीगल फ्रेमवर्क है ना, उसी के अंदर रह के ये काम करें। ऐसा नहीं कि हाँ भाई थिंक टैंक हो तो हमारे लिए कानून कुछ मायने नहीं रखता, सरकार हमें कुछ भी बोले हम सरकार पे आरोप लगा देंगे कि तुम हमें दबाने की कोशिश कर रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। फिर नेक्स्ट है एफ सी आर ए। देखो एक कानून है फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट। इसका कानून का, इस एक्ट का मकसद ये है हमारे देश में एनजीओज को या फिर नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस को दूसरे देशों से जो फंड मिलता है ना उसको रेगुलेट करना। तो ये जो एफ सी आर ए एक्ट है ये Think Tanks पे भी एप्लीकेबल होता है क्योंकि नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन होते हैं Think Tanks. की प्रोविजन क्या है एफ सी आर ए एक्ट के? देखो अगर फॉरेन फंड्स, फॉरेन फंड हासिल करना है ना, सबसे पहले अपने आप को रजिस्टर करवाना पड़ेगा और जितना भी फॉरेन ग्रांट मिली है आप प्रॉपर वो रिपोर्ट करो कि हमें फॉरेन सोर्सेज से इतनी ग्रांट मिली है। उस फॉरेन ग्रांट का बढ़िया ढंग से यूटिलाइज करो, मिसयूज मत करो और नेशनल इंटरेस्ट और लीगल फ्रेमवर्क को जरूर फॉलो करो। मतलब आप देश के कानून से ऊपर नहीं हो। बट देखो हमारे देश में ना काफ़ी सारे ऐसे रिपोर्ट्स हैं कि Think Tanks जो है ना वो लॉ के अकॉर्डिंग काम नहीं करते।
जैसे एफसीआरए रेगुलेशंस का वायलेशन उनके द्वारा किया जाता है, एफसीआरए एक्ट में जो प्रोविजंस है ना उनको फॉलो नहीं किया जाता कई Think Tanks के द्वारा। वो बताते नहीं है सरकार को कि उन्हें फॉरेन ग्रांट मिली है, किससे मिली है, कितनी मिली, कब मिली, बताते नहीं है। और कई बार जो फॉरेन ग्रांट मिलती है उसका रिसर्च के लिए यूज़ नहीं किया जाता, बल्कि इनप्रॉपर ढंग से यूज़ किया जाता है। फिर इनकम टैक्स जब स्क्रूटिनी करती है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस की, तब कई Think Tanks चिल्लाने लगते हैं कि देखो भाई हमें दबाया जा रहा है, सरकार हमारे अगेंस्ट काम कर रही है। और कई बार उनकी रिसर्च इंटीग्रिटी के भी क्वेश्चंस उठते हैं कि उन्होंने बायस्ड होकर रिसर्च करी है, वो कैसे उन्होंने रिसर्च करी है वो डिटेल्स ही नहीं बताते। ऐसा लगता है कि कि सरकार के खिलाफ बोलना है पहले डिसाइड कर लिया और रिसर्च की तो सिर्फ फॉर्मेलिटी कर दी। सरकार चाहे कोई भी हो, चाहे बीजेपी की हो, कांग्रेस की हो, हर तरह के Think Tanks हैं। कुछ Think Tanks ऐसे हैं जो प्रो बीजेपी हैं, कुछ Think Tanks ऐसे हैं जो प्रो कांग्रेस हैं। लेकिन Think Tanks होने चाहिए कंप्लीटली न्यूट्रल, किसी सरकार के लिए काम ना करें, वो देश के लिए काम करें, ऐसे Think Tanks होने चाहिए। अब देखो फॉरेन फंडर से जब ये Think Tanks फंडिंग लेते हैं ना, तो फिर खतरा रहता है कि वो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में जो फॉरेन फंडर्स है ना वो इंटरफेयर कर सकते हैं इन Think Tanks के थ्रू। समझ गए? थिंक टैंक कोई ऐसे रिपोर्ट पब्लिश कर दे इलेक्शन से पहले जो किसी एक पार्टी के खिलाफ हो या फिर एक पार्टी के पक्ष में हो, और उस थिंक टैंक को फॉरेन फंडिंग मिली है, तो इनडायरेक्टली जिसने फॉरेन फंडिंग दी है वो देश की डोमेस्टिक पॉलिसी में इंटरफेयर कर रहा है ना। फिर इसके बाद राइटर बोलते हैं देखो इवन Think Tanks को ना अलग-अलग देश भी अच्छे से रेगुलेट करते हैं। जैसे यूनाइटेड स्टेट्स में ना आईआरएस जो उनकी रेवेन्यू सर्विस है, वो भी देखो उनके भी कानून है टैक्स एग्जेम्प्ट ऑर्गेनाइजेशंस के लिए। मतलब Think Tanks उनमें से एक है कि ये जो Think Tanks है ना वो पॉलिटिकल कैंपेनिंग नहीं कर सकते, लॉबिंग नहीं कर सकते। और अगर यूएस में ये Think Tanks यानी tax exempt organisations political campaigning या फिर लॉबिंग करते हैं, तो फिर उनका ये टैक्स एग्जेम्प्ट स्टेटस जो है, टैक्स पे जो छूट मिलती है वो स्टेटस हटा दिया जाता है। उसी प्रकार से यूके का भी एग्जाम्पल है, वहां पे 2014 का एक्ट है ये, transparency of lobbying non party campaigning and trade union administration act 2014। इसमें ये बोला गया पॉलिटिकल कैंपेनिंग के लिए आपको यानी थिंक टैंक को रजिस्टर करवाना पड़ेगा और सारा चीज़ें डिस्क्लोज करनी पड़ेंगी। तो ये सारी चीज़ें हैं। बस यूएस का एग्जाम्पल दो, बाद में बोल दो कि दूसरे देशों में भी ऐसा होता है। इसके बाद आर्टिकल में बोला जाता है Think Tanks को रेगुलेट करने में चैलेंजेस क्या-क्या आते हैं। सबसे पहले balancing freedom of speech with legal compliance. अब जैसे देखो बहुत बार ऐसा होता है Think Tanks ने ना सरकार के अगेंस्ट रिपोर्ट पब्लिश कर दी, लेकिन वो थिंक टैंक ना अब एफसीआरए एक्ट का उल्लंघन भी कर रहा है, तो ना सरकार उस थिंक टैंक के अगेंस्ट एक्शन लेगी कि भाई आपने एफसीआरए एक्ट को क्यों नहीं फॉलो किया, तो वो थिंक टैंक बोल देगा देखो हमें दबाया जा रहा है, क्यों? क्योंकि हमने सरकार के अगेंस्ट रिपोर्ट पब्लिश की थी, हमने सरकार से जवाब मांगे थे, इसलिए हमको दबाया जा रहा है। तो ना ये बैलेंस इस्टेब्लिश करना मुश्किल हो जाता है freedom of speech and legal compliance के बीच में, क्योंकि थिंक टैंक तो कुछ भी अगर इनको छेड़ दो ना तो वो ये बोलेंगे कि देखो freedom of speech and expression को ख़त्म किया जा रहा है, हमें सप्रेस किया जा रहा है। इसके बाद नेक्स्ट है ensuring transparency without hampering operations. अब वैसे तो देखो जैसे ओआरएफ जैसे Think Tanks जो हैं सब कुछ डोनर की इंफॉर्मेशन सब कुछ अपनी एनुअल रिपोर्ट और अपनी वेबसाइट पे पब्लिश करके रखते हैं, बट आर्टिकल में बोला जाता है देखो कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे होते हैं रिसर्च प्रोजेक्ट्स जिसमें सेंसिटिविटी के कारण ना और प्राइवेसी लॉस के कारण ना इंफॉर्मेशन प्राइवेट रखनी पड़ती है, थोड़ी छुपा के रखनी पड़ती है। तो दोनों के बीच में बैलेंस इस्टेब्लिश करना मुश्किल होता है। एक तरफ ऑपरेशंस हैम्पर नहीं होने चाहिए और दूसरी तरफ ट्रांसपेरेंसी भी मेंटेन करके रखो, दोनों के बीच में बैलेंस इस्टेब्लिश करना डिफिकल्ट हो जाता है। Next, addressing allegations of state intimidation. State कई बार देखो किसी थिंक टैंक के अगेंस्ट एक्शन लेता है, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन के अगेंस्ट एक्शन लेता है, तो देखो उनकी ना सही ढंग से जांच होनी चाहिए कि वास्तव में वो स्टेट मतलब सरकार जो है वो इंडिपेंडेंट ढंग से काम कर रही है या फिर उस सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन ने या फिर थिंक टैंक ने सरकार के अगेंस्ट रिपोर्ट पब्लिश की, इसलिए सरकार बदले की भावना से काम कर रही है। तो ये जो एलिगेशंस होते हैं ना गवर्नमेंट के अगेंस्ट कि वो हमें दबा रही है और गलत ढंग से हमारे खिलाफ कार्रवाई कर रही है, तो उसकी सही ढंग से जांच होनी जरूरी है। Next, maintaining independence while adhering to regulations. अब बहुत सारी Think Tanks ऐसे होते हैं उन्हें तो सरकार से फंडिंग मिलती है, अब उनको अपनी फिर इंडिपेंडेंस बरकरार रखना डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि उन्हें उन्हें सरकार से ही फंडिंग मिल रही है, तो वो सरकार के अगेंस्ट तो बोलेंगे नहीं, सरकार की तारीफ ही तारीफ करेंगे, सरकार से क्वेश्चंस नहीं पूछेंगे। फिर नेक्स्ट पॉइंट है navigating complex international funding landscape. Funding landscape देखो काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो गया है, बहुत सारी रिक्वायरमेंट्स फुलफिल करनी पड़ती हैं फॉरेन सोर्सेज से फंडिंग हासिल करने के लिए, तो फिर Think Tanks को भी दिक्कत आती है। Next, adapting to evolving legal and ethical standards. देखो हमारे देश में अभी नए नए कानून आ जाते हैं, जैसे प्राइवेसी से संबंधित कानून आ गया, डेटा प्रोटेक्शन कानून आ गया, तो नए नए कानूनों के साथ में अडेप्ट करने में भी Think Tanks को दिक्कत आती है। वे फॉरवर्ड में तो देखो सिंपल पॉइंट्स हैं, रिग्रेस कंप्लायंस हो Think Tanks का सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस के साथ में, ये आप इंश्योर करो, और सभी लीगल रिक्वायरमेंट्स से कंप्लाई करे Think Tanks, ये इंश्योर करो। ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए फंडिंग में, ऑपरेशंस में, रिसर्च की इंटीग्रिटी बरकरार रहनी चाहिए, हाईएस्ट स्टैंडर्ड ऑफ रिसर्च होनी चाहिए, Think Tanks जो है रेगुलेटरी बॉडीज के साथ में डायलॉग करें, एंगेज करें, उन्हें बताएं कि हम कैसे कैसे काम कर रहे हैं। फिर देखो Think Tanks के अंदर भी ना एक कल्चर होना चाहिए अकाउंटेबिलिटी का और एथिकल कंडक्ट का। Think Tanks को ना बजाय इसके कि हमेशा ये बोलना कि सरकार हमें दबा रही है, जो सरकार के आरोप हैं उन पर जवाब देना चाहिए Think Tanks को। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद लास्ट में देखो स्टैटिक देख लेते हैं थोड़ा सा। एथिक्स का एक टॉपिक है ह्यूमन वैल्यूज, ये कीवर्ड्स के माध्यम से रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपसे एक बात पूछूं, वैल्यूज क्या होती हैं? वैल्यूज देखो वो प्रिंसिपल्स होते हैं जो हमारी जिंदगी को गाइड करते हैं, ये हमारे रोज के फैसले और बिहेवियर को शेप करते हैं। मैं आपको बिल्कुल सिंपल से सिंपल एग्जांपल देता हूं। जैसे देखो आपकी वैल्यू ओनेस्टी है ना, तो फिर आप झूठ नहीं बोलोगे, समझ गए? ये सिंपल मतलब मैंने आपको समझाया वैल्यूज का, ह्यूमन वैल्यूज का। अब टाइप्स ऑफ वैल्यूज डिस्कस करते हैं, रिलेटिव और एब्सोल्यूट वैल्यूज। रिलेटिव वैल्यूज ये देखो अलग-अलग लोगों के बीच डिफर करती है, अलग-अलग लोगों के लिए ये वैल्यू अलग होती है। जैसे देखो कुछ कल्चर्स में ना बुजुर्गों के पैर छूना, बुजुर्गों की, बुजुर्गों की रिस्पेक्ट करना इसे अच्छा माना जाता है, जबकि दूसरे कल्चर्स ऐसे हैं उनमें इस चीज़ को कोई खास तवज्जो नहीं दी जाती है। फिर उसके बाद है एब्सोल्यूट वैल्यू। कुछ वैल्यूज तो देखो ऐसी हैं जो आपको ना हर एक कल्चर में देखने को मिलेगी। जैसे देखो नॉन वायलेंस है, इक्वालिटी है, नॉन डिस्क्रिमिनेशन है। ऑलमोस्ट हर एक कल्चर में आपको नॉन वायलेंस की एक वैल्यू देखने को मिलेगी। उसके बाद देखो है intrinsic and extrinsic values. Intrinsic values जो अपने आप में वैल्यूएबल होती हैं, जैसे देखो फैमिली, दोस्त, प्यार, इनकी वैल्यू ना खुद में है। जबकि देखो दूसरी तरफ एक्सट्रिंसिक वैल्यूज वो वैल्यूज होती हैं जो किसी दूसरी चीज के लिए इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जांपल पैसा, फेम, सक्सेस, ये सब ना किसी और मकसद के लिए होते हैं और अपने आप में इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते। इसके बाद है प्रोटेक्टेड वैल्यूज। प्रोटेक्टेड वैल्यूज का क्या मतलब है? देखो ये वो वैल्यूज हैं जिन्हें हम कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। फॉर एग्जांपल कोई कोई डॉक्टर ना पेशेंट की प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करेगा चाहे कुछ भी हो जाए। एक पेशेंट डॉक्टर पे बहुत भरोसा करता है, तो ना आप देखोगे डॉक्टर ना पेशेंट की प्राइवेट डिटेल्स लीक नहीं करते, आमतौर पे नहीं करते। अब कोई एक आधा एक्सेप्शन हो तो अलग बात है। उसके बाद है सेक्रेड वैल्यूज। इसके बाद लास्ट में देखो स्टैटिक देख लेते हैं थोड़ा सा। एथिक्स का एक टॉपिक है ह्यूमन वैल्यूज, ये कीवर्ड्स के माध्यम से रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपसे एक बात पूछूं, वैल्यूज क्या होती हैं? वैल्यूज देखो वो प्रिंसिपल्स होते हैं जो हमारी जिंदगी को गाइड करते हैं, ये हमारे रोज के फैसले और बिहेवियर को शेप करते हैं। मैं आपको बिल्कुल सिंपल से सिंपल एग्जांपल देता हूं। जैसे देखो आपकी वैल्यू ओनेस्टी है ना, तो फिर आप झूठ नहीं बोलोगे, समझ गए? ये सिंपल मतलब मैंने आपको समझाया वैल्यूज का, ह्यूमन वैल्यूज का। अब टाइप्स ऑफ वैल्यूज डिस्कस करते हैं, रिलेटिव और एब्सोल्यूट वैल्यूज।
रिलेटिव वैल्यूज ये देखो अलग अलग लोगों के बीच डिफर करती है, अलग अलग लोगों के लिए ये वैल्यू अलग होती है। जैसे देखो कुछ कल्चर्स में ना बुजुर्गों के पैर छूना, बुजुर्गों की बुजुर्गों की रिस्पेक्ट करना इसे अच्छा माना जाता है, जबकि दूसरे कल्चर्स ऐसे हैं उनमें इस चीज़ को कोई खास तवज्जो नहीं दी जाती है। फिर उसके बाद है एब्सोल्यूट वैल्यू। कुछ वैल्यूज तो देखो ऐसी हैं जो आपको ना हर एक कल्चर में देखने को मिलेगी। जैसे देखो नॉन वायलेंस है, इक्वालिटी है, नॉन डिस्क्रिमिनेशन है। ऑलमोस्ट हर एक कल्चर में आपको नॉन वायलेंस की एक वैल्यू देखने को मिलेगी। उसके बाद देखो है intrinsic and extrinsic values. Intrinsic values जो अपने आप में वैल्यूएबल होती हैं, जैसे देखो फैमिली, दोस्त, प्यार, इनकी वैल्यू ना खुद में है। जबकि देखो दूसरी तरफ एक्सट्रिंसिक वैल्यूज वो वैल्यूज होती हैं जो किसी दूसरी चीज के लिए इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जांपल पैसा, फेम, सक्सेस, ये सब ना किसी और मकसद के लिए होते हैं और अपने आप में इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते। इसके बाद है प्रोटेक्टेड वैल्यूज। प्रोटेक्टेड वैल्यूज का क्या मतलब है? देखो ये वो वैल्यूज हैं जिन्हें हम कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। फॉर एग्जाम्पल कोई कोई डॉक्टर ना पेशेंट की प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करेगा, चाहे कुछ भी हो जाए। एक पेशेंट डॉक्टर पे बहुत भरोसा करता है, तो ना आप देखोगे डॉक्टर ना पेशेंट की प्राइवेट डिटेल्स लीक नहीं करते, आमतौर पे नहीं करते। अब कोई एक आधा एक्सेप्शन हो तो अलग बात है। उसके बाद है सेक्रेड वैल्यूज। सेक्रेड वैल्यूज जैसे देखो हिंदू धर्म में गौ माता काफी, गाय की काफी। लास्ट में जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं जो हमने डिस्कस किया तीन चार मिनट में। Think Tanks वाला आर्टिकल हमने डिस्कस किया था। Think Tanks एक ब्रिज का काम करते हैं एकेडमिक नॉलेज और प्रैक्टिकल एप्लीकेशन के बीच में, रिसर्च करते हैं चीज़ों पे, सरकार को एडवाइस देते हैं, पब्लिक पॉलिसी को शेप करते हैं, डिसीजन मेकर्स को इन्फॉर्म करते हैं, पब्लिक एडवोकेसी में एंगेज होते हैं और government, non profit, private sector सबके साथ मिलकर काम करते हैं। कॉम्प्लेक्स सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल चैलेंजेस पे अपने इंसाइट्स देते हैं, सॉल्यूशंस देते हैं, समझाते हैं, पब्लिक डिस्कोर्स क्रिएट करते हैं, पब्लिक डिस्कशंस क्रिएट करते हैं। ये सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस किए। रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होती हैं Think Tanks की? अच्छी रिसर्च करो, एविडेंस बेस्ड, ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करके रखो, कहाँ से फंडिंग आई, कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है तो उसे बताओ, पब्लिक ट्रस्ट मेंटेन करके रखो, अकाउंटेबिलिटी लेके आओ पॉलिसी मेकिंग में। लेकिन अभी कंसर्न्स हैं, कई Think Tanks को लगता है कि वो कानून से ऊपर हैं, वो एफ सी आर ए एक्ट को वायलेट करते हैं और फाइनेंशियल प्रोप्राइटी नहीं है, मतलब कहाँ से पैसा आया कुछ नहीं पता, ट्रांजैक्शंस मिसयूज वाली हैं। तो बाद में हमने डिस्कस किया कि यार इवन दूसरे देशों में भी दूसरे देशों में भी अच्छे से रेगुलेट किया जाता है Think Tanks को। जैसे यूएसए का एग्जांपल डिस्कस किया, अगर थिंक टैंक पॉलिटिकल कैंपेनिंग या फिर लॉबिंग में लगते हैं तो उनके खिलाफ पेनल्टी लगाई जाती है। यूनाइटेड किंगडम में भी पॉलिटिकल कैंपेनिंग करने के लिए रजिस्टर करवाने की आवश्यकता है।
फिर लास्ट में देखो पॉइंट ये आता है, अकाउंटेबिलिटी जरूरी है डेमोक्रेसी के लिए और कोई भी एक्सेप्शन नहीं है, सबको कानून फॉलो करने की आवश्यकता होती है, ट्रांसपेरेंसी जरूरी है, Think Tanks में बैलेंस होना चाहिए फ्रीडम और रिस्पॉन्सिबिलिटी के बीच में। फिर देखो लास्ट में Citizenship Act 6A से संबंधित जो आर्टिकल हमने डिस्कस किया उसके पॉइंट्स भी जल्दी से रिवाइज करवा देता हूं। पक्ष में और विपक्ष में दोनों में आर्ग्यूमेंट्स आपको बता देता हूं। सुप्रीम कोर्ट ने ना इस एक्ट को अपहेल्ड किया है। देखो ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पे ये एक्ट जस्टिफाई किया जाता है क्योंकि इसमें कट ऑफ डेट जो है ना वो 25 मार्च 1971 है। इससे पहले जो लोग आए वो पार्टीशन की वजह से आए थे, लेकिन इसके बाद जो रिफ्यूजी आए असम में वो देखो वार रिफ्यूजी थे। तो कट ऑफ डेट 25 मार्च 1971, हालांकि 66 से लेकर 19, 1971 के बीच में जो आए उनको 10 साल के लिए वोटिंग राइट्स नहीं दिए गए थे। पिटिशनर ने बोला सुप्रीम कोर्ट में कि ये आर्टिकल 6 और आर्टिकल 7 को वायलेट करता है, संविधान को अमेंड करना चाहिए था, पार्लियामेंट के पास पावर नहीं थी। सुप्रीम कोर्ट ने बोला नहीं, ये जो आर्टिकल 6 7 है ये जब संविधान एडोप्ट किया गया था तब की बात करता है और Citizenship Act 6A ये बाद की बात करता है। पिटिशनर ने ये बोला कि असम के लोगों का जो आर्टिकल 21 सेक्शन 1 के अकॉर्डिंग जो राइट्स है ना अपने कल्चर को संभाल के रखने की, लैंग्वेज को संभाल के रखने की, वो प्रभावित हो रहे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला यार डाइवर्सिटी से कभी राइट्स प्रभावित नहीं होते, डाइवर्सिटी से कभी यूनिकनेस नहीं जाती है, तो ये गलत है। अब पिटिशनर ने देखो और बहुत सारी बातें बोली, जैसे रीजनल डिस्पैरिटी है, सिर्फ रिफ्यूजी तो काफी राज्यों में गए लेकिन असम को सिंगल आउट किया जा रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट ने माना कि हाँ यार ये बात सच है, लेकिन ये बात भी समझनी होगी कि असम में ही सबसे ज्यादा रिफ्यूजी गए थे और जगह नहीं गए। सिक्योरिटी कंसर्न्स वाला पॉइंट दिया गया था कि इतने सारे रिफ्यूजीज वहां पे सेटल डाउन हो गए, सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज हो सकती है। तो फिर ये बोला गया कि देखो सिक्योरिटी मेंटेन करना सरकार की जिम्मेदारी है और सरकार ये काम अच्छे से करेगी। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। ये क्वेश्चन है जो आपको अटेम्प्ट करना है, 250 वर्ड्स में ये क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है, 15 मार्क्स का ये क्वेश्चन है। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। कल मिलते हैं फिर से एक नई डिस्कशन के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़िए। Thank you, thank you very much for discussion.